हेलो दोस्तों, मैं हूँ Kumud और आज हम एक कहानी पढ़ेंगे जिसका नाम है घुमंतू मोर। चलो शुरू करते हैं। बाजार जाते हुए एक दिन तृषा ने अपनी माँ की साड़ी पर सारे मोरों को गिना। कितनी सुंदर दिखती है ना साड़ी? पर यह क्या, एक मोर हिला। इस मोर को दुनिया देखने का बड़ा शौक था। बाजार लोगों से, चीज़ों से, आवाज़ों से और खुशबुओं से भरा हुआ था। सो जब कोई देख नहीं रहा था, मोर फुदक गया। एक रंग बिरंगी छाते पर। तृषा हैरान, वो उसका पीछा करने लगी। छाते वाली औरत एक पतंग की दुकान पर रुकी। वहाँ ढेर सारी पतंगें थीं, लाल और पीली, हरी और नीली। मोर ने इससे पहले पतंग कभी नहीं देखी थी। सो जब कोई देख नहीं रहा था, वह उछला। और चढ़ बैठा एक रंग बिरंगी पतंग पर। एक छोटे लड़के ने पतंग खरीदी और उसे उड़ाने लगा। पतंग हवा के संग ऊपर उड़ने लगी, ऊपर और ऊपर। मोर इससे पहले कभी इतनी ऊंचाई पर नहीं उड़ा था। ओह, कितना मज़ा आ रहा था। और तभी पतंग एक पेड़ पर अटक गई। हाय, तृषा ने सोचा, अब वो हमेशा के लिए वहीं अटका रहेगा। इससे पहले कि वह मोर को बचाने के लिए कुछ करती, मोर ने छलांग मारी। एक लॉरी पर। तृषा किसी की साइकिल पर चढ़ी और पीछा करने लगी। लॉरी सड़कों पर तेज़ी से इधर उधर, कभी यहाँ कभी वहाँ दौड़ रही थी। पर रुको, मोर ने चित्र से भरा हुआ दीवार को देखा और जब कोई देख नहीं रहा था, मोर उछला।
एक हाथी पर। सजा सवारा हाथी, वह बहुत ही सुंदर था। अचानक ढोल और संगीत की ऊँची आवाज़ें सुनाई देने लगी। रंगीले कपड़े पहने लोग सड़कों पर नाचते हुए आ रहे थे। मोर ने यह सब पहले कभी नहीं देखा था। उसने अपने पंख फैलाए और उन सब के साथ नाचने लगा। त्रिशा को भी मज़ा आ रहा था और वह भी नाचने लगी। अचानक उसने आसपास देखा, मोर गायब। उसने इधर देखा, उधर देखा, पर मोर कहीं नहीं था। कहाँ था वह? तभी उसने अपनी माँ की आवाज़ आई, त्रिशा, इस तरह मत चले जाया करो। मुझे लगा तुम कहीं खो गई, माँ ने कहा। मेरा मोर कहीं खो गया, त्रिशा ने उदास होकर कहा और अपनी माँ के साथ ऑटो पर बैठ गई। घर लौटने पर त्रिशा शीशे के सामने गई तो उसने क्या देखा? मोर उसकी टी शर्ट पर बैठा था। उसकी आँखें चमक उठी। तुम आ गए, त्रिशा खुशी से चिल्लाई। सारा दिन वह खुशी खुशी मोर वाली टी शर्ट पहने ही घूमती रही। पर रात को जब त्रिशा सोई, सो गई, मोर गुपचुप वहाँ से खिसक गया और पहुँच गया वापस साड़ी पर अपने दोस्तों के पास। कितना कुछ बताना था उन्हें। दी एंड। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो please like, share and subscribe. Bye.